नमस्कार भाइयों बहनों, pitro ki photo तो आप सभी लोग अपने घरों में लगाते होंगे। और पितृ कौन है? हमारे माँ बाप, दादा दादी जो अब इस दुनिया में नहीं है, उनको जनरली हम पितृ कहते हैं। तो pitro ki photo सभी लोग अपने घरों में लगाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि pitro ki photo अगर आप गलत दिशा में लगा देते हैं तो उसके क्या-क्या साइड इफेक्ट्स हो, हो सकते हैं? जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा अलग-अलग दिशाओं में pitro ki photo लगाने से क्या-क्या अच्छे परिणाम आपको मिल सकते हैं और क्या-क्या साइड इफेक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले अगर हम pitro ki photo की बात करें या पितरों की बात करें तो पितृ रिप्रेजेंट करते हैं साउथ वेस्ट की डायरेक्शन को। साउथ वेस्ट की जो डायरेक्शन है उसे पितृ स्थान भी कहा जाता है। तो pitro ki photo रिप्रेजेंट करती है साउथ वेस्ट को, और साउथ वेस्ट की जो डायरेक्शन है उसका एलिमेंट होता है अर्थ एलिमेंट। तो pitro ki photo जो है वो हार्ड कोर अर्थ एलिमेंट को रिप्रेजेंट करती है। अगर आप pitro ki photo सही दिशा में लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, आपकी तरक्की का जो, अ, लेवल है वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। लेकिन अगर आपके घर में pitro ki photo किसी गलत दिशा में लग जाए तो उसके साइड इफेक्ट्स भी आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। तो आइए जानते हैं अलग-अलग दिशाओं में pitro ki photo का क्या इफेक्ट होता है। सबसे पहले अगर बात करें वाटर जोन्स की, यानी कि north north west direction, north direction और नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, अगर इन तीनों में से किसी भी दिशा में आपके घर में pitro ki photo लगी हुई है तो ये आपको किडनी डिसऑर्डर्स दे सकती है 100%। मैं जो भी बात करता हूं वो बहुत सारी केस स्टडीज में स्टडी करने के बाद और सारी चीजों को देखने के बाद, सिम्टम्स को मैच करने के बाद ही मैं कोई बात करता हूं। तो अगर आपके यहाँ पे नॉर्थ में या नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में या नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में pitro ki photo लगी हुई है तो ऑर्डर्स का, अपॉर्चुनिटीज का फ्लो लाइफ में खत्म हो जाता है और इसी के साथ साथ आपको किडनी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। किडनी में स्टोन्स हो जाते हैं, किडनी खराब हो जाती है, किडनी की फंक्शनिंग जो है वो बंद हो जाती है। आपने सुना होगा नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन मंदिर के लिए बहुत अच्छी होती है, लेकिन कई लोग क्या करते हैं, अपने मंदिर को नॉर्थ ईस्ट में बनाने के बाद मंदिर में अपने एंसेस्टर्स की फोटो, अपने पितरों की फोटो रख देते हैं। नॉर्थ ईस्ट में अगर आप पितरों की फोटो रख देते हैं तो वो पितरों की फोटो आपके दिमाग में आने वाले आइडियाज को ब्लॉक कर देगी। आपको जीवन में क्या करना है अधिक सफलता, अधिक तरक्की पाने के लिए, वो जो आइडियाज हैं, वो जो इनसाइट्स हैं, वो आने बंद हो जाएंगे। ईस्टर्न साइड में अगर आप पितरों की फोटो लगाते हैं तो ईस्टर्न साइड में पितरों की फोटो आपके ब्लड सर्कुलेशन को हैम्पर करती है और आपके हार्ट की जो फंक्शनिंग है वो हैम्पर होती है। हार्ट की जो फंक्शनिंग है वो कम हो जाती है, हार्ट सही तरीके से काम नहीं कर पाता, सही तरीके से आपके ब्लड को आपकी बॉडी में नहीं पहुंचा पाता। सादर्न साइड्स के अंदर यानी कि साउथ ईस्ट में, साउथ साउथ ईस्ट में और साउथ में अगर आप पितरों की फोटो लगाएंगे तो पेमेंट का जो फ्लो है वो हैम्पर होता है। साउथ ईस्ट में अगर पितरों की फोटो लगी होती है तो घर में रहने वाले जितने भी लोग हैं वो बहुत ज्यादा एग्रेसिव नेचर के हो जाते हैं, बच्चे बहुत गुस्से वाले हो जाते हैं और इसी के साथ साथ व्यापार में आपका जो पेमेंट का फ्लो है वो थोड़ा सा धीमा हो जाता है, वो रुक जाता है, आपकी पेमेंट्स जो है वो मार्केट में फंसने लग जाती हैं। साउथ साउथ वेस्ट जो कि डिस्पोजल की डायरेक्शन है, जहां पे Vastu Shastra के अनुसार टॉयलेट बनाना बहुत ज्यादा आइडियल माना जाता है। अगर आपके घर में गलती से साउथ साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में अगर पितरों की फोटो लगी हो तो वो जो पितरों की फोटो है साउथ साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में, वो आपको दरिद्रता की ओर ले जाएगी। घर में जितनी भी जो भी आप एक्टिविटीज करेंगे वो सारी लॉस मेकिंग होंगी और आपके परिवार में बहुत ज्यादा लॉस जो है वो आपको देखने को मिलेगा। परिवार में बहुत ज्यादा कलेश होने लग जाते हैं, डाइवोर्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं, फैमिली डिस्प्यूट्स होने लग जाते हैं। तो डिस्पोजल की डायरेक्शन जो है वो पितरों की फोटो के लिए बहुत ज्यादा डेंजरस होती है। साउथ वेस्ट की जो डायरेक्शन है, जिसे Vastu Shastra में पितृ स्थान भी कहा जाता है, यहां पर अगर आप पितरों की फोटो लगाएंगे तो ये बेस्ट डायरेक्शन मानी जाती है पितरों की फोटो के लिए। साउथ वेस्ट में पितरों की फोटो लगाना आइडियल है और अगर आप साउथ वेस्ट में पितरों की फोटो लगाते हैं तो आपका अपने परिवार वालों के साथ, अपने सभी रिश्तेदारों के साथ जो संबंध है वो बहुत ही बेहतरीन हो जाता है और आप लोगों से जुड़ के रहते हैं। इसी के साथ साथ आपके जीवन में स्टेबिलिटी बनी रहती है, बहुत ज्यादा कोई उतार चढ़ाव जो है वो जीवन में नहीं आते। तो अगर आपको पितरों की फोटो लगानी है अपने घर में तो उसे साउथ वेस्ट में ही लगाएं। अगर बाय चांस आपके घर में साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में कोई टॉयलेट है या कोई ऐसी जगह है जहां पे आप पितरों की फोटो नहीं लगा सकते, तो आप अपने पितरों की फोटो को वेस्ट साउथ वेस्ट या वेस्ट की डायरेक्शन में भी लगा सकते हैं। वेस्ट नॉर्थ वेस्ट डिप्रेशन को रिप्रेजेंट करती है। अगर वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में आपके पितरों की फोटो होगी तो घर में एक डिप्रेसिंग माहौल बन जाएगा। सभी लोग घर में डिप्रेस्ड रहेंगे, रोते रहेंगे। बहुत ज्यादा खुशी का माहौल जो है वो उस घर में नहीं रहेगा जिस घर में वेस्ट नॉर्थ वेस्ट यानी कि डिप्रेशन की डायरेक्शन में पितरों की फोटो लगी हुई है। नॉर्थ वेस्ट की अगर मैं बात करूं तो नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन सपोर्ट को रिप्रेजेंट करती है। यहां पर भी आप अपने पितरों की फोटो लगा सकते हैं अगर बाय चांस साउथ वेस्ट में आपके पास जगह नहीं है। तो जब भी पितरों की फोटो घर में लगाएं तो बहुत ज्यादा ध्यान रखें कि आप उस फोटो को कौन सी दिशा में लगा रहे हैं, कहां लगा रहे हैं। नॉर्थ में, ईस्ट में और साउथ ईस्ट में पितरों की फोटो को लगाने से बचना चाहिए। साउथ वेस्ट की डायरेक्शन पितरों की फोटो के लिए आइडियल मानी जाती है। वेस्ट में, वेस्ट साउथ वेस्ट में भी आप लगा सकते हैं, नॉर्थ वेस्ट में भी पितरों की फोटो लगाई जा सकती है। अगर मैं फ्रेम कलर की बात करूं तो पितरों की फोटो को साउथ वेस्ट, वेस्ट या नॉर्थ वेस्ट में अगर आप लगा रहे हैं तो फोटो का जो फ्रेम है उसे गोल्डन कलर करना ना भूलें, क्योंकि गोल्डन कलर जो है वो अर्थ एलिमेंट का प्रतीक है और गोल्डन कलर में पितरों की फोटो अगर आप साउथ वेस्टर्न साइड में लगाते हैं तो ये आपको आपके जीवन में बहुत अच्छे परिणाम देती है, आपके जीवन को स्टेबल रखती है, रिश्ते स्टेबल रहते हैं, आपकी इनकम स्टेबल रहती है, आपका पूरा परिवार और परिवार की जो भी एक्टिविटीज हैं बहुत ज्यादा स्टेबल रहती हैं। तो चेक कीजिए आपके घर में पितरों की फोटो कहां लगी हुई है और आपको उस फोटो के गलत दिशा में होने की वजह से क्या नेगेटिव इफेक्ट्स आपको लाइफ में देखने को मिल रहे हैं। उसे आप अभी रिलोकेट भी कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद, और जो भी आपके इफेक्ट्स हैं कमेंट्स में आप मेरे साथ शेयर भी कर सकते हैं। धन्यवाद।